हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका study Smart Studio में। आज हम Medival History में तुगलक वंश से संबंधित महत्वपूर्ण एमसीक्यू को देखेंगे। हम पूरी Medival History को एमसीक्यू के माध्यम से कवर करेंगे। यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें व इसके साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें। तो चलते हैं सेशन की ओर। फर्स्ट क्वेश्चन, तुगलक वंश की स्थापना किसने की थी? राइट आंसर है बी, गयासुद्दीन तुगलक ने। और गयासुद्दीन तुगलक का मूल नाम गाजी मलिक था। नेक्स्ट क्वेश्चन, गयासुद्दीन तुगलक ने तुगलक वंश की स्थापना किस वर्ष की थी? राइट आंसर है बी, 1320 ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन, तुगलक वंश का कार्यकाल कब से लेकर कब तक था? राइट आंसर है सी, 1320 ईस्वी से 1414 ईस्वी तक। नेक्स्ट क्वेश्चन, तुगलक वंश के पहले और बाद में किस वंश का शासन था? राइट आंसर है सी, पहले खिलजी वंश का शासन था और बाद में सैयद वंश का शासन था। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिंचाई हेतु नहर निर्माण कराने वाला प्रथम सुल्तान कौन था? राइट आंसर है ई, गयासुद्दीन तुगलक। गयासुद्दीन तुगलक ने दिल्ली में सर्वप्रथम नहर का निर्माण करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, गयासुद्दीन तुगलक को गाजी मलिक की उपाधि किसने प्रदान की थी? राइट आंसर है E, sorry B, Alauddin Khilji. Ghiyasuddin Tughlaq ने मंगोलों के आक्रमण से दिल्ली सल्तनत की रक्षा की थी, इस कारण अलाउद्दीन खिलजी ने उसे गाजी मलिक की उपाधि प्रदान की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, गयासुद्दीन तुगलक ने कितनी बार मंगोलों के आक्रमण को विफल किया था? राइट आंसर है बी, 29 बार। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिल्ली का पद संभालने से पहले गयासुद्दीन तुगलक कहाँ का सूबेदार था? राइट आंसर है ए, पंजाब के दयालपुर का सूबेदार था। गयासुद्दीन तुगलक पहले पंजाब के दयालपुर का सूबेदार था। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिल्ली अभी दूर है, यह कथन किसने कहा था? राइट आंसर है ए, निजामुद्दीन औलिया ने। निजामुद्दीन औलिया ने गयासुद्दीन तुगलक के लिए कहा था कि दिल्ली अभी दूर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गयासुद्दीन तुगलक ने दिल्ली के निकट कौन सी नई नगर की स्थापना की थी? राइट आंसर है बी, तुगलकाबाद। और इस नगर में छप्पन कोट नामक एक दुर्ग का भी निर्माण करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, गयासुद्दीन तुगलक ने अपना अंतिम अभियान कहाँ का किया था? राइट आंसर है सी, बंगाल का। और बंगाल अभियान से लौटते समय ही गयासुद्दीन तुगलक की मृत्यु हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गयासुद्दीन तुगलक की मृत्यु किस सन में हुई थी? राइट आंसर है बी, 1325 ईस्वी में। बंगाल अभियान से लौटते समय 1325 ईस्वी में अफगानपुर में जूना खां द्वारा निर्मित लकड़ी के महल से दबकर गयासुद्दीन तुगलक की मृत्यु हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गयासुद्दीन तुगलक ने तेलंगाना का नाम बदलकर क्या रखा था? राइट आंसर है सी, सुल्तानपुर। तेलंगाना का नया नाम बदलकर नाम बदलकर सुल्तानपुर रखा था। नेक्स्ट क्वेश्चन, गयासुद्दीन तुगलक के बाद दिल्ली सल्तनत की गद्दी पर कौन बैठा था? राइट आंसर है ए, मोहम्मद बिन तुगलक।
नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किस सुल्तान को अपनी सनकी भरी योजनाओं, क्रूर कृतियों और दूसरों के दुख सुख के प्रति अपेक्षा भाव रखने के कारण स्वप्नशील, पागल एवं रक्त पिपासु कहा गया था? राइट आंसर है सी, मोहम्मद बिन तुगलक को। नेक्स्ट क्वेश्चन, गयासुद्दीन तुगलक ने निम्न में से कौन सी उपाधि मोहम्मद बिन तुगलक को प्रदान की थी? राइट आंसर है डी, उलूग खां। गयासुद्दीन तुगलक ने मोहम्मद बिन तुगलक को उलूग खां की उपाधि प्रदान की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, मोहम्मद बिन तुगलक किसमें निपुण था? राइट आंसर है सी, सुलेखन में। और मोहम्मद बिन तुगलक दिल्ली सल्तनत का सबसे विद्वान सुल्तान था। नेक्स्ट क्वेश्चन, मोहम्मद बिन तुगलक ने कृषि के विकास के लिए किस नए विभाग की स्थापना की थी? राइट आंसर है बी, दीवान ए कोही। नेक्स्ट क्वेश्चन, मोहम्मद बिन तुगलक ने दुआब क्षेत्र में कर वृद्धि किस समय की थी? राइट आंसर है ए, 1326 ईस्वी में। वह इसने कृषि द-, कृषि दर का एक बटे दो भाग वसूला था, अर्थात पचास प्रतिशत राजस्व वसूला था। मोहम्मद बिन तुगलक ने एक कृषि विभाग दीवान ए कोही की भी स्थापना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्यकालीन सभी सुल्तानों में किसे सर्वाधिक शिक्षित, विद्वान एवं योग्य व्यक्ति कहा गया था? राइट आंसर है बी, मोहम्मद बिन तुगलक को। नेक्स्ट क्वेश्चन, मोहम्मद बिन तुगलक ने अपनी राजधानी दिल्ली से कहाँ स्थानांतरित की थी? राइट आंसर है डी, देवगिरी। और देवगिरी कहाँ है? महाराष्ट्र में स्थित है। मोहम्मद बिन तुगलक ने 1327 ईस्वी में दिल्ली से राजधानी देवगिरी में शिफ्ट की थी, लेकिन कुछ साल बाद अर्थात 1335 ईस्वी में पुनः राजधानी देवगिरी से दिल्ली शिफ्ट कर ली थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, Tuglak Vansh के किस शासक ने सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन किया था? राइट आंसर है बी, मोहम्मद बिन तुगलक ने। मंगोलों की नकल करके मोहम्मद बिन तुगलक ने सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, मोहम्मद बिन तुगलक ने निम्न में से कहाँ का अभियान चलाया था? राइट आंसर है ए, खुरासन एवं कराचिल का। कराचिल वर्तमान में हिमाचल प्रदेश के तराई क्षेत्र में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिल्ली सल्तनत में सर्वाधिक विद्रोह किसके काल में हुए थे? राइट आंसर है D, sorry B, Muhammad bin Tughlaq के समय में। और कुल कितने विद्रोह हुए थे? 34 विद्रोह हुए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, इब्न बतूता निम्न में से किसके काल में भारत आया था? राइट आंसर है सी, मोहम्मद बिन तुगलक के काल में। इब्न बतूता 1333 ईस्वी में भारत आया था और यह एक मोरक्को यात्री था। इसने मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा चलाए गए सोने के सिक्के को दीनार की संज्ञा दी थी, ये भी आपको याद रखना है।
मोहम्मद बिन तुगलक ने इब्न बतूता को दिल्ली का काजी नियुक्त किया था, लेकिन बाद में इसे चीन के राजदूत के रूप में भेज दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, इब्न बतूता ने कौन सी पुस्तक लिखी थी? राइट आंसर है ई, रहला। रहला में इसने मोहम्मद बिन तुगलक के बारे में जानकारी दी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किसके शासनकाल में दक्षिण में हरिवा एवं बुक्का नामक दो भाइयों में दो भाइयों ने दक्षिण में स्वतंत्र राज्य विजयनगर की स्थापना की थी? राइट आंसर है सी, मोहम्मद बिन तुगलक के समय में। और कब की थी? तेरह सौ छत्तीस ईस्वी में। विजयनगर वर्तमान में कर्नाटक में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किसके शासनकाल में अलाउद्दीन बहमन शाह ने तेरह सौ सैंतालीस ईस्वी में स्वतंत्र बहमनी राज्य की स्थापना की थी? राइट आंसर है बी, मोहम्मद बिन तुगलक के समय में। नेक्स्ट क्वेश्चन, मोहम्मद बिन तुगलक की मृत्यु पर कौन सा इतिहासकार लिखता है कि अंततः लोगों को उससे मुक्ति मिली और उसे लोगों से? राइट आंसर है डी, बदायूनी। बदायूनी का यह कथन है कि अंततः लोगों को उससे मुक्ति मिली और उसे लोगों से। नेक्स्ट क्वेश्चन, मोहम्मद बिन तुगलक किसका शिष्य था? राइट आंसर है सी, शेख अलाउद्दीन का। नेक्स्ट क्वेश्चन, जिन प्रभासूर और राजशेखर नामक जैन साधु इनमें से किसके समकालीन थे? राइट आंसर है बी, मोहम्मद बिन तुगलक के। जिन प्रभासूर और राजशेखर इन्होंने सती प्रथा को रोकने का प्रयास किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, हिंदू त्योहारों जैसे होली दशहरा में भाग लेने वाला प्रथम सुल्तान कौन था? राइट आंसर है B, Muhammad bin Tughlaq. Next question, Muhammad bin Tughlaq की मृत्यु कब हो गई थी? राइट आंसर है बी, तेरह सौ इक्यावन ईस्वी में सिंध जाति समाज ठट्टा के निकट गोडाल में मोहम्मद बिन तुगलक की मृत्यु हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, फिरोज शाह तुगलक दिल्ली पर कब बैठा था? राइट आंसर है ई, तेरह सौ इक्यावन ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन, मोहम्मद बिन तुगलक ने अपनी चचेरी भाई फिरोज शाह तुगलक को कौन से पद पर नियुक्त किया था? राइट आंसर है सी, नायब बारबाक। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिल्ली सल्तनत के किस सुल्तान ने अपना दो बार राज्याभिषेक करवाया था? राइट आंसर है डी, फिरोज शाह तुगलक ने। इसने पहला अभिषेक ठट्टा के निकट करवाया था और दूसरा अभिषेक दिल्ली में करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्राह्मणों पर जजिया कर सर्वप्रथम किस शासक ने लगाया था? राइट आंसर है सी, फिरोज शाह तुगलक ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, फिरोज शाह तुगलक ने कौन सा नया कर लगाया था? राइट आंसर है सिंचाई कर, और इस सिंचाई कर का नाम था हब ए सर्व, हब ए सर्व। नेक्स्ट क्वेश्चन, फिरोज शाह तुगलक ने किन नगरों की स्थापना की थी? राइट आंसर है डी, उपरोक्त सभी की। फिरोज शाह तुगलक ने कुल तीन सौ नए नग, तीन सौ नए नगरों की स्थापना की थी, जिसमें प्रमुख फिरोजाबाद, हिसार और फतेहाबाद है। फिरोज शाह तुगलक ने अपनी राजधानी फिरोजाबाद में स्थानांतरित कर ली थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, फिरोज शाह तुगलक ने किस नए विभाग की स्थापना की थी? राइट आंसर है डी, उपरोक्त सभी की। फिरोज शाह तुगलक ने दीवानी बंदगान, दीवानी खैरात और दीवानी इस्तिहाक विभाग की स्थापना की थी। दीवानी बंदगान का काम दासों की देखरेख करना है, दीवाने खैरात का काम महिलाओं की सहायता करना है और दीवाने इस्तिहाक का काम पेंशन देना है। ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, फिरोज शाह तुगलक ने कहाँ से अशोक के स्तंभों को लाकर दिल्ली में स्थापित कर दिया था? राइट आंसर है ए और बी उपरोक्त दोनों जगह से। फिरोज शाह तुगलक अशोक के दो स्तंभ खिजराबाद और मेरठ से लाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, फिरोज शाह तुगलक द्वारा लिखी गई आत्मकथा का नाम क्या है? राइट आंसर है ए फतुआत हे Firoz Shahi. Next question, Firoz Shah Tughlaq ने किस इतिहासकार को अपना संरक्षण प्रदान किया था? राइट आंसर है ए और बी उपरोक्त दोनों को। फिरोज शाह तुगलक ने जियाउद्दीन बर्नी और शम्स ए सिराज अफीम को अपना संरक्षण प्रदान किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, फिरोज शाह तुगलक ने ज्वालामुखी मंदिर से लूटे गए ग्रंथ को फारसी में विद्वान अपाउद्दीन द्वारा किस नाम से अनुवाद करवाया था? राइट आंसर है ए दलायते फिरोज शाही नाम से। नेक्स्ट क्वेश्चन, फिरोज शाह तुगलक ने दिल्ली में किस दुर्ग का निर्माण करवाया था? राइट आंसर है सी कोटला फिरोज शाह दुर्ग का। कोटला फिरोज शाह दुर्ग का निर्माण फिरोज शाह तुगलक ने करवाया था, जबकि छप्पन कोट दुर्ग का निर्माण गयासुद्दीन तुगलक ने करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, फिरोज काल में निर्मित किस मकबरे की तुलना जेरूसलम में निर्मित अमर की मस्जिद से की जाती है? राइट आंसर है सी खान ए जहां तेलंगानी की तुलना, और इसका निर्माण किसने करवाया था? फिरोज शाह तुगलक ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, फिरोज शाह तुगलक ने चांदी एवं तांबे के मिश्रण से निर्मित सिक्के बड़ी संख्या में जारी किए, जिन्हें क्या कहा जाता है? राइट आंसर है ए अद्दा और बिख। अद्दा में 50% जीतल होता था, जबकि बिख में 25% जीतल होता था। नेक्स्ट क्वेश्चन, फिरोज शाह तुगलक की मृत्यु किस सन में हुई थी? राइट आंसर है सी 1388 ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन, फिरोज शाह तुगलक ने कुतुब मीनार का कौन सा हिस्सा बनाया था? राइट आंसर है डी पांचवा हिस्सा। कुतुब मीनार में कुल पांच हिस्से हैं, जिसका पांचवा हिस्सा फिरोज शाह तुगलक ने बनाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, फिरोज शाह तुगलक ने जौनपुर की स्थापना किसकी स्मृति में की थी? राइट आंसर है डी अपने भाई जौना खां की स्मृति में। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिल्ली सल्तनत के किस सुल्तान की उत्पत्ति हिंदू माँ से हुई है? राइट आंसर है ई फिरोज शाह तुगलक की उत्पत्ति। फिरोज शाह तुगलक हिंदू माँ बीबी जैला का पुत्र था। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस सुल्तान ने स्वयं को खलीफा का सहायक घोषित किया था? राइट आंसर है सी फिरोज शाह तुगलक को। नेक्स्ट क्वेश्चन, 1388 ईस्वी में फिरोज शाह तुगलक की मृत्यु के बाद कौन गद्दी पर बैठा था? राइट आंसर है डी गयासुद्दीन तुगलक द्वितीय। नेक्स्ट क्वेश्चन, नासिरुद्दीन महमूद तुगलक के समय किसने जौनपुर में एक स्वतंत्र राज्य की स्थापना की थी? राइट आंसर है ई मलिक सरवन ने।
नेक्स्ट क्वेश्चन, नासिरुद्दीन महमूद तुगलक के समय तैमूर लंग ने किस ईस्वी को भारत पर आक्रमण किया था? राइट आंसर है बी, तेरह सौ अंठानवे ईस्वी में। तेरह सौ अंठानवे ईस्वी में तैमूर लंग ने भारत पर आक्रमण किया था और उस समय दिल्ली सल्तनत पर नासिरुद्दीन महमूद तुगलक का शासन था। नेक्स्ट क्वेश्चन, तुगलक वंश का अंतिम शासक कौन था? राइट आंसर है D, Nasiruddin Mahmud Tughlaq. Next question, निम्न में से किस वंश ने दिल्ली सल्तनत पर सबसे अधिक शासन किया था? राइट आंसर है सी, तुगलक वंश ने, जबकि सबसे कम समय तक शासन खिलजी वंश ने किया था। Next question, thanks for watching. यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो आप हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। इसके साथ ही वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करें, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है।